अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Kuwait खबर यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आज के वीडियो में Kuwait से सबसे पहले जो खबर आ रही है, MOI reminded expat to complete biometric fingerprint before thirty first August. भाइयों, जैसा कि आप लोग सभी जानते होंगे कि Kuwait में सभी का बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट किया जा रहा है। कुवैतियों का तो दोस्तों टाइमिंग बहुत ही जल्दी ख़त्म होने वाला है, यानी उनका जो अनलिमिट अल्टीमेटम था वो ख़त्म होने वाला है। पर प्रवासियों को डेट दिया गया था 31 दिसंबर 2024 लास्ट डेट था। तो एमओआई की तरफ से, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से सभी प्रवासियों को फिर से दोबारा याद दिलाया गया है कि जल्द अभी आप लोग अभी तक अपना फिंगरप्रिंट बायोमेट्रिक नहीं करवाए हो तो जल्दी से जाके करवा लो जहाँ पे हो रहा है। ये थर्टी फर्स्ट अगस्त तक आपके पास लास्ट डेट है, उसके बाद फिर दोस्तों आपको प्रॉब्लम्स बहुत सारी चीज़ों में देखने को मिल सकता है। Forensic evidence centre continue to provide biometric fingerprint. दोस्तों जितने भी फॉरेंसिक एविडेंस सेंटर हैं वहाँ पे सभी जगहों पे बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट किया जा रहा है सुबह आठ बजे से लेकर आठ बजे रात तक। तो भाई आपने अभी तक नहीं कराया तो जल्दी से जाकर विजिट हो जाइए और जल्दी से जाकर करवा लीजिए, इकतीस दिसंबर तक लास्ट डेट है। दोस्तों अगला खबर बताने से पहले बताना चाहता हूँ भाई, मेरा एक टेलीग्राम का चैनल है, यदि आपको किसी तरह का प्रॉब्लम है, कोई आपके मन में सवाल हो, कोई जवाब कुछ चाहते हो जॉब के बारे में जानकारी, वीज़ा के बारे में, तो वहाँ टेलीग्राम में मुझे ज्वाइन कर लीजिए और डायरेक्ट मुझे वहाँ पे कमेंट कीजिएगा। कमेंट का ऑप्शन मैंने वहाँ पे ओपन कर रखा है, तो आप लोग कोई भी सवाल करोगे तुरंत वहाँ पे सवालों का जवाब मैं दूंगा। क्योंकि दोस्तों यूट्यूब पे मैं सभी को जवाब नहीं दे पाता हूँ, टेलीग्राम में ज्वाइन कर लीजिए, डायरेक्ट हम दोनों एक दूसरे से हम लोग बातें कर सकते हैं। तो टेलीग्राम का वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, एक्सट्रीम कॉइन नाम का दोस्तों चैनल है, जल्दी से जाके ज्वाइन हो जाइए और अपना सवाल जो भी मुझसे पूछ सकते हो। अगली खबर की ओर चलते साथियों, जो कि साथियों एम्बेसी ऑफ इंडिया से आ रही है। Embassy of India ninth Ayurveda day. दोस्तों इंडिया में आयुर्वेदा डे मनाया जाता है, जैसा कि आप पता है, तो नौ सालों से आयुर्वेदा डे मनाया जा रहा है इंडिया में। तो इसकी डेट रखी गई है अट्ठाईस अक्टूबर 2024। टाइमिंग होगा साढ़े पाँच बजे से लेकर साढ़े छः बजे तक। तो यदि आप लोग जाना चाहते हो साढ़े पाँच बजे शाम को साढ़े छः बजे तक, एक घंटे तक चलेगा। टाइमिंग होगी एम्बेसी ऑफ इंडिया के auditorium, Indian embassy organising ninth Ayurveda day. तो आप लोग जाना चाहते हो भाई जा सकते हो अट्ठाईस अक्टूबर को एम्बेसी एम्बेसी ऑफ इंडिया, जहाँ पे आप लोग तो खैर जानते ही होंगे, ऑडिटोरियम में आप चले जाइएगा। साढ़े पाँच बजे से लेकर साढ़े छः बजे तक एक घंटे तक दोस्तों ये कार्यक्रम चलने वाला है। अगली जो अपडेट आ रही है, sudden security campaign reduce the crime rate in the country. दोस्तों Kuwait में ज़बरदस्त तरह के तरह से सिक्योरिटी कैंपेन चलाई जा रही है, आप लोगों को पता होगा। आए दिन वहाँ पे हज़ारों लोगों को, सैकड़ों लोगों को पकड़ा जा रहा है। तो एक आंकड़े के मुताबिक दोस्तों ये बताया गया कि इस कैंपेनिंग के दौरान बहुत सारे क्राइम रेट वहाँ पे कंट्री में कम हुआ है, यानी काफ़ी घटा है। तो वीडियो के स्क्रीन पे जिस बंदे की आप फोटो देख रहे हो भाई, इनका नाम है इनका नाम है मोहम्मद रज़ब, ये जनरल है और ये ब्रिगेडियर भी ये हैं। तो उनके तरफ से ये कही गई है कि ये सिक्योरिटी कैंपेन होने के वजह से Kuwait में क्राइम रेट काफ़ी ज़्यादा घटा है, इससे लोगों को वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है। अगली जो अपडेट आ रही दोस्तों, reduction of number of bachelor residing in the private and family housing area.
दोस्तों, कुवैत में जो बैचलर रेसिडेंस जो प्राइवेट एरिया है वहाँ पे काफ़ी कमी देखने को मिल रही है फैमिली हाउसिंग एरिया में। दोस्तों, आपको पता ही होगा कि कुवैत में एक रूल बनाया गया है कि कोई भी बैचलर जो है वो फैमिली एरिया में नहीं रहेंगे क्योंकि वहाँ पे रहना इलीगल होगा, तो जिसके वजह से काफ़ी बैचलर जो है अब वो तो उस एरिया में छोड़कर जा रहे हैं और जहाँ पे बैचलर लोग रहते हैं वहीं पे रहने जा रहे हैं। तो ये कुछ खबरें थी, अपडेट्स थी जो कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद एंड टेक केयर।